Hi everyone, this is Prem welcoming you to Educational Hix. आज के इस वीडियो में हम class 9th के मेन बुक बिहाइव का पोएम नंबर 2 wind, तेज हवाओं के बारे में पढ़ने वाले हैं। Originally written in Tamil by A K Ramanujam and translated into English by Subramania Bharati. अपने पोएट का नाम याद रखना, सुब्रमण्या भारती, जिन्होंने तमिल से इंग्लिश में ट्रांसलेट करके इस पोएम को हमारे सामने हमारे बुक में लाया। अच्छा, इस पोएम के Line-by-Line Explanation को स्टार्ट करने से पहले इस पोएम का छोटा सा ओवरव्यू, छोटा सा बैकग्राउंड समझ लेते हैं। क्या आपको पता है कि इस पोएम को चैप्टर नंबर 2 के बाद ही क्यों रखा गया? क्यों रखा गया? क्योंकि इस chapter number 2 The Sound of Music के फर्स्ट स्टोरी में हमने एवेलान ग्लैनी के बारे में पढ़ा। एवेलान ग्लैनी फिजिकली चैलेंज थी, वो गूंगी और बहरी थी। इसके बावजूद वो आगे चलकर अपनी डिफिकल्टीज का सामना करते हुए, गूंगी बहरी होने के बावजूद सारी मुश्किलों का सामना करते हुए एक वेल नोन म्यूजिशियन बनी, जो आगे चलकर 100 से भी ज्यादा इंस्ट्रूमेंट प्ले कर सकती थी। अच्छा, थोड़ा सोच कर देखो कि एवेलान ग्लैनी अगर डर जाती, अगर उनके लाइफ में जो मुसीबतें आई थी, जो वो जन्म से गूंगी और बहरी थी, अगर वो इस चीज से डर जाती कि मैं तो गूंगी बहरी हूं, मैं म्यूजिक कैसे सीखूंगी, तो क्या हम उनके बारे में किताबों में पढ़ रहे होते? नहीं पढ़ रहे होते भाई, नहीं पढ़ रहे होते। क्यों? क्योंकि एवेलान ग्लैनी ने अपनी मुश्किलों का सामना किया, इसलिए हम उनके बारे में बुक्स में पढ़ रहे हैं। कुछ इसी तरीके से बिस्मिल्लाह खान वाली स्टोरी भी थी। बिस्मिल्लाह खान इकोनॉमिकली बचपन से इतने वीक थे कि वो सोच भी नहीं सकते थे कि मैं इतना बड़ा म्यूजिशियन बन जाऊंगा, लेकिन उन्होंने सारी मुश्किलों का सामना किया, सारी डिफिकल्टीज को फेस किया और आखिरकार one of the best shehnai player बने। वो अब तक के सबसे बढ़िया शहनाई वादक हैं। कुछ इसी तरीके से इस चैप्टर में, इस पोयम wind में सुब्रमण्य भारती ने तेज हवाओं का एग्जाम्पल लेते हुए हमारी लाइफ में आने वाली डिफिकल्टीज को हमें इस ब्यूटीफुल से पोएम के थ्रू समझाया है। उन्होंने कहा है कि भैया अगर हवाएं तेज आती हैं तो हम ये तो नहीं कह सकते ना कि तुम तेज ना चलो, मेरे घर की चीजें टूट जा रही हैं, हम ऐसा तो नहीं कह सकते ना। लेकिन हम अपने आप को मजबूत बना सकते हैं, हम अपने घर को मजबूत बना सकते हैं ताकि तेज हवाओं से उन्हें फर्क ना पड़े। बिल्कुल इसी तरीके से हमारी लाइफ में आने वाली प्रॉब्लम्स होती हैं, हम अपने लाइफ में आने वाली मुसीबतों को ये तो नहीं कह सकते ना कि भाई तू बाद में आना, अभी मैं रेडी नहीं हूं, नहीं कह सकते। लेकिन हम उसके लिए तैयार जरूर रह सकते हैं, हम उसके लिए अपने आप को स्ट्रांग बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं वो हम देखेंगे इस पर्टिकुलर बहुत ही प्यारी सी पोयम wind, तेज हवाओं में। So let's get started.
तो आगे आप लोग वेलकम। हम इस पर्टिकुलर पोएम के लाइन बाय लाइन को पढ़ेंगे और आपको ये दिखाएंगे कि कैसे आपके प्यारे से पोएट सुब्रमण्या भारती ने इस पर्टिकुलर पोएम में wind का एग्जाम्पल लेते हुए हमें हमारी लाइफ में आने वाली डिफिकल्टीज के बारे में बताया है। जैसे हम तेज हवाओं को नहीं रोक सकते हैं, बिल्कुल वैसे ही हम अपनी लाइफ में आने वाली प्रॉब्लम्स को नहीं रोक सकते हैं, लेकिन हम इनके लिए तैयार जरूर रह सकते हैं। कैसे? चलो पढ़ते हैं। The wind blows strongly and causes a lot of destruction. How can we make friends with it? देखो भाई, जब हवाएं चलती हैं तो बहुत कुछ नुकसान हो जाता है। अभी आपको पता है कि वेस्ट बंगाल और ओडिशा में तूफान आया है, यास तूफान, और आप न्यूज़ में थोड़ा ओपन करके देखो, न्यूज़ चैनल देख लो, वहां पर कितना नुकसान हुआ है। तो जब भी हवाएं चलती हैं वो बहुत स्ट्रांगली, बहुत तेजी से चलती हैं और वो काफी नुकसान करती हैं। बिल्कुल ऐसे ही हमारी लाइफ में आने वाली जो प्रॉब्लम्स होती हैं उन्हें हम रोक तो नहीं सकते हैं, जो प्रॉब्लम्स आती हैं हमारी लाइफ में उससे हमें काफी नुकसान हो सकता है। ठीक है, चलो पढ़ते हैं। Wind come softly, don't break the shutters of the windows. देखो यहाँ इस पर्टिकुलर पोएम में जो पोएट है वो हवाओं से बात कर रहा है। वो कह रहा है कि तेज हवाएं थोड़ा धीरे धीरे आओ, थोड़ा सॉफ्टली आओ। Don't break the shutters of the windows. मेरी खिड़कियों पे जो शटर लगे हैं, जो ग्लास के शटर्स लगे हैं, उन्हें तुम ना तोड़ो, क्योंकि जब हवाएं चलती हैं तो सबसे पहले खिड़कियां ही सट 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 बंद होती हैं, है कि नहीं। डोंट स्कैटर द पेपर्स. यहां पर पोएट हवाओं से कह रहा है कि भाई तुम थोड़ा धीरे चलो, मेरे रूम में रखे गए पेपर्स को बिखराओ ना, स्कैटर ना करो। Don't throw down the books on the shelf. मेरे कमरे में रखी गई जो किताबें हैं, जो अलमारी पर, जो सेल्फ पर रखी गई किताबें हैं, उसको तुम फेंको नहीं, उसको तुम बिखराओ नहीं। ए हवा जरा धीरे चल। There look what you did, you threw them all down. ये देख तूने क्या कर दिया, तुमने इन सारी चीजों को नीचे गिरा दिया। मैं तुझसे कब से बोल रहा था कि थोड़ा धीरे चल, धीरे चल, लेकिन तू नहीं माना, तूने इन सारी चीजों को नीचे गिरा दिया। You tore the pages of the books. तू इतनी तेज से चल रहा है ए हवा कि तूने मेरे किताबों के पन्नों को भी फाड़ दिया। You brought rain again. देख तूने क्या किया, तेरे चलने की वजह से दोबारा बारिश वापस आ गई। मतलब मेरे लिए बस तू प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा है। थोड़ा धीरे चलने को बोला था तुझसे मैंने, लेकिन तू नहीं माना। You are very clever at poking fun at weaklings. तुझे बड़ा मजा आता है ना कमजोरों का मजाक उड़ाकर। पोकिंग फन मतलब मजाक उड़ाना, वीकलिंग्स मतलब जो लोग कमजोर हैं, ठीक है। तो तुझे बड़ा मजा आता है। You are very clever at poking fun at weaklings. तुझे बड़ा मजा आता है कमजोरों का मजाक उड़ाकर। फ्रेल क्रम्बलिंग हाउसेस, तुम क्या करते हो? फ्रेल मतलब जो कमजोर हैं उन घरों को क्रम्बल कर देते हो, उन घरों को टुकड़े टुकड़े कर देते हो। फ्रेल क्रम्बलिंग हाउसेस, तुम कमजोर घरों को टुकड़े टुकड़े कर देते हो, तोड़ देते हो। तुम कमजोर दरवाजों को क्रम्बल कर देते हो, तोड़ देते हो। तुम कमजोर राफ्टर्स को, राफ्टर मतलब होती है बल्लियां, आपने देखा होगा कि हमारे घरों को पिलर पे खड़ा किया जाता है, है कि नहीं? तो भाई जब अगर पिलर कमजोर होगा तो वो तेज हवाएं चलने की वजह से गिर जाएगा। तो वही कहा जा रहा है कि जितने भी कमजोर राफ्टर्स हैं, जितने भी कमजोर पिलर्स हैं हमारे घर में, तुम उनको भी तोड़ देते हो। क्रम्बलिंग वुड, तुम कमजोर लकड़ियों को तोड़ देते हो। अगर कोई कमजोर शरीर वाला इंसान है तो अगर बहुत तेज से हवा चलती है तो उसको भी प्रॉब्लम हो सकती है, वो भी गिर सकता है। क्रम्बलिंग लाइफ्स, तुम, तुम कमजोर लोगों की जिंदगियां बर्बाद कर देते हो, तुम कमजोर लोगों की जिंदगियों को खत्म कर देते हो। क्रम्बलिंग हर्ट्स, जो कमजोर दिल वाले हैं और जब हवाएं चलती हैं तो उनको भी काफी प्रॉब्लम होती है, उनका दिल कभी-कभी रुक भी जाता है, हार्ट अटैक भी आ जाता है बहुत तेज से अगर हवाएं चलती हैं तो। The wind god winnows and crushes them all. जो हवाओं के देवता हैं, जो पवन देवता हैं, वो सभी कमजोर लोगों को छांट लेते हैं, कमजोर लोगों को एक तरफ कर देते हैं और केवल कमजोर लोगों को ही नुकसान पहुंचाते हैं। भाई हवाएं चलने से किसको नुकसान पहुंचेगा? जो कमजोर होगा, जो कमजोर घर होंगे, कमजोर चीजें होंगी, वही तो टूटेंगी ना। बिल्कुल इसी तरीके से he won't do what you tell him. तुम हवाओं को जो कहोगे वो वो नहीं करने वाले। भाई हवाएं तुम्हारी बात तो सुनेंगे नहीं ना, वो अपनी ही स्पीड से चलते रहेंगे। इसलिए हम क्या कर सकते हैं, so come let's build strong houses. चलो क्या करें, हम अपने घर को ही मजबूत बना लेते हैं। भाई देखो मुसीबतें आएंगी तो मुसीबत का सामना करने के लिए अगर हम रेडी हैं तो वो मुसीबतें हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगी। बिल्कुल ऐसे ही जब तेज हवाएं चल रही हो तो हम अपने घर को अगर मजबूत बना लें तो तेज हवाओं से हमारे घरों को कुछ नहीं होगा। Let's joint the doors firmly. चलो अपने घर के दरवाजों को जो हवाओं की वजह से टूट जाते हैं उन दरवाजों को थोड़ा मजबूती से फिक्स करें। फर्मली का मतलब स्ट्रांगली, मजबूती से फिक्स करें ताकि उन्हें कोई फर्क ना पड़े। Practice to firm the body. चलो हम प्रैक्टिस करते हैं, हम कोशिश करते हैं कि हम अपने आप को इतना मजबूत बना लें, अपनी बॉडी को इतना मजबूत बना लें कि हवाओं से, मुसीबतों से हमें कोई दिक्कत ना हो। मेक द हार्ट स्टेडफास्ट. हम अपने दिल को इतना मजबूत बना लें कि इन तेज हवाओं से हमें कोई फर्क ना पड़े।
Do this and the wind will be friend with us. अब बस तुम इतना कर लो, तुम अपने आप को मजबूत बना लो, तेज हवाएं तुम्हारा कुछ नहीं कर पाएंगी। इनडायरेक्टली तुम अपने आप को मजबूत बनाओ, अपने दिल को मजबूत बनाओ, अपने कंडीशन को मजबूत बनाओ, डिफिकल्टीज तुम्हारा कुछ नहीं कर पाएंगी, तुम्हारी लाइफ में आने वाली प्रॉब्लम्स तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगी। अब देखो यहां पर सुब्रमण्य भारती ने डायलॉग मार दिया है कि the wind blows out weak fires. जो तेज हवाएं होती हैं वो कमजोर आग को, छोटे मोटे आग को तो बुझा देती हैं, लेकिन he makes strong fires roar and flourish. लेकिन तेज हवाएं चलने की वजह से जो आग काफी बड़ी है, जो बहुत दूर में फैली हुई है, वो और तेजी से जलने लगती है, वो और तेजी से फैलने लगती है। रोअर मतलब धधक कर जलती है और फ्लरिश मतलब वो आग और बढ़ जाती है। ठीक है, his friendship is good, we praise him every day. हम हवाओं का जब दोस्ती कर लेते हैं, जब हम अपनी लाइफ में आने वाली मुसीबतों से दोस्ती कर लेते हैं, तो ये हमारे पूरे ज़िंदगी के लिए बहुत अच्छा होता है। हम कभी भी मुसीबतों से डरते नहीं हैं और ये मुसीबतें ही हमें सिखाती हैं कि ज़िंदगी को कैसे जीना है, ज़िंदगी में कैसे सरवाइव करना है। इसलिए हमारी लाइफ में आने वाली डिफिकल्टीज को हम कोसते नहीं हैं, बल्कि हम ये कहते हैं कि भाई तू आ जा, मैं रेडी हूं। Got it? So this is the beautiful poem written by Subramania Bharati, जिन्होंने तमिल से इस पोएम को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया। आई होप आपको ये पोएम समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी, अगर पोएम की Line-by-Line Explanation अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना, दोस्तों के साथ शेयर करो। मिलते हैं एक और धमाकेदार और अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।